तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 22 अक्टूबर 2019 मंगलवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज 12 में से 7 राशि वालों को सितारों का साथ मिलेगा, वहीं अन्य 5 राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो आज कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है, मंगलवार का दिन है। आज का दिन मान है 11 घंटा 19 मिनट का और आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के पच्चीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत पुष्य नक्षत्र से होगी। इस शुभ नक्षत्र में कोई भी शुभ कार्य आप कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की यदि आपको खरीदी या बिक्री का कार्य करना हो तो यह नक्षत्र बहुत ही श्रेष्ठ माना गया है। तो और आज साध्य नाम का शुभ योग रहेगा। आज चंद्रमा का संचरण कर्क राशि में होगा और आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के ग्यारह बज के बयालीस मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के बारह बज के अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त में कोई भी शुभ व नया कार्य आप कर सकते हैं। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा प्रातःकाल आठ बज के इकतालीस मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातः नौ बज के सत्ताईस मिनट तक रहेगा। तो इस समय अवधि में कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत आप नहीं करें। और आज राहु काल रहेगा दोपहर दो बज के पचपन मिनट से आरंभ होकर के तो सायंकाल चार बज के बीस मिनट तक रहेगा। इस समय अवधि में किसी भी कार्य की शुरुआत आपको नहीं करना चाहिए। और आज दिशाशूल रहेगा उत्तर दिशा में, तो उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ व नया कार्य आप नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता का नाम उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है मंगलवार का दिन है। मंगलवार का दिन भगवान हनुमान जी को अति प्रिय दिन होता है। तो जो भी व्यक्ति श्रद्धा पूर्वक मंगलवार के दिन भगवान संकट मोचन हनुमान जी की पूजा आराधना करता है, विशेष उपाय उनके निमित्त करता है, उसे जीवन में दुख व संकटों का सामना नहीं करना पड़ता है, उसका पूरा जीवन जो है मंगलमय हो जाता है। तो वीर हनुमान जी महाराज को आज का दिन समर्पित है। मंगलवार के दिन हनुमान जी की श्रद्धा पूर्वक आराधना करने से सभी दुख व कष्टों से व्यक्ति को मुक्ति मिल जाती है। हनुमान जी की विशेष कृपा जिसके ऊपर भी होती है उसके सारे कार्य निर्विघ्न संपन्न हो जाते हैं और मनोकामनाएं भी शीघ्र उसकी पूरी होती है। तो भगवान रुद्र के ग्यारहवें अवतार हनुमान जी मंगल के अधिष्ठात्र देवता माने गए हैं। तो राम भक्त हनुमान जी की उपासना के लिए मंगलवार व शनिवार का दिन विशेष महत्व रखता है।
जिनकी जन्म राशि के ऊपर ढैया शनि का प्रभाव हो, साढ़े साती का प्रभाव हो, जिनकी जन्म राशि पर अंतरदशा या महादशा शनि की चल रही हो, उनको शनिवार के दिन भगवान हनुमान जी की विशेष पूजा अर्चना करना चाहिए, जिससे उनको दुख संकटों से मुक्ति मिल जाती है। तो मंगलवार का विशेष महत्व इस प्रकार से भी बताया गया है कि मंगलवार के दिन ही भगवान हनुमान जी महाराज का अवतरण हुआ था, इसी कारण इसी दिन का खास महत्व हमारे धर्म ग्रंथों के अनुसार बताया गया है। तो मंगलवार को हनुमान जी महाराज के निमित्त विशेष प्रयोग करने से तुरंत ही बिगड़े हुए काम हमारे बनने लगते हैं और हर समस्या का समाधान होते हुए मनोकामनाएं भी शीघ्र हमारी पूरी हो जाती है। तो हनुमान जी जो है अजर अमर देवता है, वे अपने भक्तों के ऊपर कृपा करके सारे कष्टों का हरण कर लेते हैं। वे हर युग में अपने भक्तों की समस्याओं का समाधान भी करते हैं। तो हनुमान जी की विशेष कृपा को पाने के लिए, उनको प्रसन्न करने के लिए यह सरल से उपाय आपको अवश्य करना चाहिए। तो सबसे पहला उपाय इस प्रकार से है कि प्रति मंगलवार के दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठकर के स्नान कर लेवें और अपने घर के पूजा स्थल पर भगवान हनुमान जी की तस्वीर या मूर्ति के सामने शुद्ध घी का दीपक जला करके मंगलवार के व्रत का संकल्प आपको लेना चाहिए। यदि आप व्रत नहीं भी करना चाहते हैं तो यथाशक्ति हनुमान जी महाराज की पूजन कर लेवें, उन्हें स्नान करवा करके अच्छे वस्त्र, लाल वस्त्र अर्पण करें, गंध, पुष्प, अक्षत, धूप, दीप, नैवेद्य लगा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारना चाहिए और भगवान हनुमान जी महाराज के सामने बैठ करके 7 बार हनुमान चालीसा का श्रद्धापूर्वक एकाग्र मन से पाठ करना चाहिए, जिससे आपके हर प्रकार के दुख संकटों का निवारण हो जाता है और आपकी मनोकामनाएं भी पूरी हो जाती है। दूसरा उपाय इस प्रकार से है कि प्रति मंगलवार के दिन हनुमान जी को चमेली के तेल में सिंदूर मिला करके चोला अर्पण करना चाहिए, उनका श्रृंगार करना चाहिए और हनुमान जी के दाएं पैर से सिंदूर लेकर के उसे अपने मस्तक पर तिलक लगाना चाहिए। तो ऐसा करने से भी भगवान हनुमान जी की विशेष कृपा आपको मिलती है और आपके दुख संकट स्वतः ही दूर होने लगते हैं। तीसरा उपाय इस प्रकार से है, यदि आपको किसी प्रकार का डर है, किसी प्रकार का संशय है या बाहरी हवाओं का प्रभाव है या नकारात्मक आपका विचार हमेशा रहता हो, तनाव से मुक्ति यदि आपको नहीं मिलती हो तो उसके लिए यह विशेष उपाय आपको करना चाहिए कि राम भक्त हनुमान जी का आपको सातों दिन, सप्ताह के 7 दिन विशेष पूजन करना चाहिए। प्रतिदिन हनुमान चालीसा व हनुमान अष्टक का 100 बार आपको पाठ करना चाहिए। तो ऐसा करने से आपको हर प्रकार की समस्याओं का निदान मिलेगा और दुख संकटों से आपको मुक्ति मिलेगी। किसी प्रकार का तनाव आपको जीवन में नहीं रहेगा।
अगला उपाय, चौथा उपाय इस प्रकार से है कि प्रति मंगलवार को आप श्रद्धापूर्वक सुंदरकांड का पाठ करें तो हनुमान जी की विशेष कृपा आपको मिलेगी और इससे भी हनुमान जी की कृपा मिलने से आपके सभी कार्य निर्विघ्न संपन्न होंगे, आपकी जो भी मनोकामना होगी वह भी पूरी होगी। तो इन सरल से उपायों में से आप कोई भी उपाय अपनी श्रद्धा के अनुसार कर सकते हैं, जिससे आपको दुख संकटों से मुक्ति मिले और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो आज जो है शुभ ग्रहों की दृष्टि व चंद्र बल के प्रभाव के कारण 12 में से 7 राशि वालों को आज सितारों का साथ मिलने वाला है। तो इन 7 राशियों में आज है वृषभ, कर्क, कन्या, तुला, मकर, कुंभ और मीन राशि वाले लोग। वहीं अन्य 5 राशि वालों के लिए आज सामान्य लाभ के योग बन रहे हैं। तो आज आपकी राशि के अनुसार भगवान भगवान हनुमान जी महाराज से संबंधित कुछ सरल से उपाय भी आपको हम बताएंगे, जिससे आपके सभी प्रकार के दुख संकट दूर होकर के आपको कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज शुभ कार्यों में आपका धन व्यय हो सकता है, परंतु धन लाभ और उन्नति के अवसर भी आपको मिल पाएंगे। किसी भी कार्य को समझदारी से करने वाले आप रहेंगे, इससे आपको कार्य में सफलता की अच्छी संभावना रहेगी। आज धन, अचल संपत्ति तथा सगे संबंधियों से संबंध आपके काफी बेहतर होंगे, जिससे कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता आप प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक लाभ के लिए किए गए कार्यों में आपको सफलता मिल पाएगी, परंतु विलंब से लाभ प्राप्त होने का योग आपको बनेगा। भाग्य का साथ वैसे आपको मिल पाएगा। आपको कठिन परिश्रम के बावजूद स्थिति उत्पन्न हो सकती है। आप जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतना ही आपको लाभ मिल पाएगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी से मधुर संबंध बनाए रखने के लिए जीवन साथी को आप कोई उपहार दें तो इससे उनका सहयोग आपको मिलता रहेगा और इससे आपको कार्य क्षेत्र में भी अच्छी सफलता प्राप्त हो सकेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कुछ नए संबंध जुड़ने की संभावना अधिक रहेगी, जिससे व्यावसायिक दृष्टि से अच्छा लाभ आप प्राप्त कर पाएंगे। आपके मित्रों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होने की संभावना भी आज आपके लिए बेहतर रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आरोग्य के मामले में दिन आपके लिए बेहतर रहेगा, लेकिन छोटी मोटी समस्याएं आपको हो सकती है। तो आज, आज आप नियमित दिनचर्या का पालन करते हैं तो आपका स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक 4 है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए, आर्थिक लाभ को पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा स्थल में अथवा हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं, यथाशक्ति हनुमान जी का पूजन कर लेवें, लाल पुष्प की माला उनको अर्पण करें और चना और चिरौंजी का भोग लगा करके यथाशक्ति हनुमान जी महाराज के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को शुभ परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके कामकाज के क्षेत्र में सहयोग आपको सभी का मिल पाएगा। इस समय में करियर से संबंधित अच्छी कामयाबी प्राप्त होने की संभावना आपके लिए बन रही है। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो पद पोजीशन प्राप्त होने के अच्छे संकेत आपके लिए बन रहे हैं। यदि आप विद्यार्थी हैं तो पढ़ाई लिखाई से संबंधित तैयारी आप यदि कर रहे हैं तो आपको उसमें भी अच्छी सफलता मिल पाएगी। यदि व्यापार आदि भी आप करते हैं तो व्यापार में भी आज आपको मुनाफा मिलने के योग हैं। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कामकाज को लेकर भागदौड़ तथा तनाव अधिक रहेगा। बहुत ज़्यादा प्रयास करने के बाद आर्थिक उन्नति आपकी हो सकेगी। पैसों का निवेश आपके लिए नुकसानदायक आज हो सकता है। किसी भी तरह का निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। जो भी कुछ धन आदि है समय के अनुसार उसका आपको सदुपयोग करना अच्छा रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी को प्रसन्न करने का प्रयत्न आपको रखना चाहिए। घर में मधुर संबंध आप बनाए रखेंगे तो इसका सकारात्मक परिणाम आपको अपने कार्य क्षेत्र में देखने को मिलेगा। आपको कार्य क्षेत्र में अच्छी कामयाबी हासिल होगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो भूमि, भवन, प्रॉपर्टी, वाहन इत्यादि से लाभ मिलने के योग हैं और व्यावसायिक दृष्टि से अच्छा और उन्नतिदायक लाभ आपको मिल सकता है। आज भाग्य का साथ भी आपको अच्छी प्रकार से मिल पाएगा, जिससे कार्य क्षेत्र में भी अच्छी उन्नति आप कर सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज दिल के मरीजों के लिए सतर्क रहने का दिन रहेगा। कोई भी परिस्थिति को मस्तिष्क पर हावी आप नहीं होने दें, किसी प्रकार का तनाव नहीं लें तो आपका स्वास्थ्य पहले से काफी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान हनुमान जी को चमेली के तेल में सिंदूर मिला करके चोला अर्पण करें और यथाशक्ति बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज विद्या, बुद्धि, वाणी, ज्ञान तथा भौतिक सुख संसाधनों की दृष्टि से काफी अच्छा लाभ आपको मिल पाएगा। आध्यात्मिक क्षेत्र की तरफ रुझान आपका बढ़ सकता है, जो आपके लिए लाभप्रद ही रहेगा।
और कार्य प्रणाली बेहतर होने से अच्छी कामयाबी आज आपको मिलने के योग बन रहे हैं। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आर्थिक गतिविधियां प्रतिकूल हो सकती है। कोई भी नया कार्य या शुभ कार्य करना आज आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। किसी नए कार्य योजना का शुभारंभ करना इस समय अच्छा नहीं माना जाता है। आज के दिन कोई भी निर्णायक कार्य आप नहीं करें, कोई बड़ा निर्णय नहीं लें तो आपके लिए बेहतर होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी से अच्छा संबंध आप जितना अधिक रहेंगे उतना ही आपके लिए लाभप्रद रहेगा। घर परिवार में अहम को बढ़ावा आप नहीं दें, नम्रतापूर्वक व्यवहार करें तो यह आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो जिस उद्देश्य से बाहर जाने की यदि आप कोशिश कर रहे हैं तो आपकी कोशिश पूरी हो सकेगी। इसके अलावा कुछ बिगड़े हुए कार्यों में सुधार एवं मान सम्मान में आपके वृद्धि होगी। व्यावसायिक क्षेत्र से आज आपको काफी लाभ मिलने के योग बनेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज खान पान पर थोड़ा सा आप नियंत्रण रखेंगे तो आपका स्वास्थ्य पहले से काफी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा स्थल अथवा हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके हनुमान जी की यथाशक्ति पूजन कर लेवें और चंदन व गूगल सुगंधित धूप उनको अर्पण करें। यथाशक्ति हनुमान जी महाराज के नाम मंत्रों का बैठ करके उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि एक जैसा वक्त जब नौकरियां या व्यापार में नए प्रस्ताव आपको आएंगे, आपके दिन को खुशनुमा बना देंगे। आज लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, आपका सम्मान करेंगे, जिसे आप हमेशा से सुनना चाहते हैं। और आज मुमकिन है कि आपके माता-पिता आपके जीवन साथी को कुछ शानदार आशीर्वाद भी दे दें, जिसके चलते आपके वैवाहिक जीवन में निखार भी आएगा। आज आपका दाम्पत्य जीवन भी काफी अच्छा रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कार्य व्यवस्थाओं में अवरोध आपको आ सकता है तथा लाभ प्राप्त होने के आपको कठिनाइयों का सामना लाभ प्राप्त में करना पड़ सकता है। धन धान्य अचल संपत्ति प्राप्ति का प्रयास आपको विलंब से हो सकता है। इससे धैर्यपूर्वक आज आपको काम को करना होगा, तभी आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज घर परिवार में आप मधुर संबंध बनाए रखेंगे तो आपके लिए उत्तम रहेगा। किसी प्रकार का यदि विवाद उत्पन्न होता है तो उसे सुलझाने की कोशिश आपको करना चाहिए। घर में तालमेल बिठाए रखने का प्रयत्न आपके लिए अच्छा रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो किसी भी शुभ कार्य को या किसी तरह की कोई बाहर की यात्रा या अन्य कोई भी कार्य करना हो सकता है। कोई भी नया काम शुरू आप कर सकते हैं। अतः आज के दिन का सही उपयोग आप करते हैं तो आपको काफ़ी लाभ की प्राप्ति होगी और अपने कामकाज को सुचारू ढंग से आगे बढ़ाने की कोशिश को आप जारी रखें, उसमें आपको अच्छी सफलता हासिल हो पाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको मौसम संबंधी कोई परेशानी हो सकती है, तो स्वास्थ्य के प्रति आप यदि आज सजग रहेंगे, सतर्क रहेंगे तो आपका स्वास्थ्य पहले से काफ़ी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में अथवा अपने घर के पूजा स्थल में हनुमान जी महाराज के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके हनुमान जी की यथाशक्ति पूजन कर लेवें और पीपल के पत्तों के ऊपर भगवान श्री राम जी का नाम लिख करके ग्यारह की मात्रा में भगवान हनुमान जी को अर्पण करें। यथाशक्ति बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज दिनचर्या को नियमित बनाए रखने का प्रयत्न आपको करना चाहिए। आज आपको सुख दुख दोनों का अनुभव हो सकता है। आज दिन की अहमियत आपको पता चल सकेगी। आज माता पिता की मदद से आर्थिक तंगी से आप बाहर निकलने में काफ़ी सफल रहेंगे और माता पिता के आशीर्वाद से ही कार्य क्षेत्र में अच्छी उन्नति आप प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप एक संघर्षशील व्यक्ति हैं और अपना बैलेंस बना करके चलने वाले व्यक्ति हैं, इसलिए समझदारी के साथ आर्थिक लाभ के लिए अपने प्रयास आप करते रहें। उन प्रयासों में आपको अच्छी सफलता मिल पाएगी। समय के अनुसार स्थितियां आपके लिए अनुकूल रहेगी, परंतु पैसों के लेन देन में आज आपको सावधानी रखना अति आवश्यक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपका दाम्पत्य जीवन काफी अच्छा रहेगा, फिर भी उसे और बेहतर बनाए रखने के लिए आज आपको मधुर संबंध बनाए रखना चाहिए। घर की जरूरतों का ख्याल आपको रखना चाहिए। जीवन साथी को महत्व देना आज आपके लिए अच्छा रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज भागदौड़ करने से ही आपको अच्छा लाभ प्राप्त हो सकेगा। आर्थिक स्थिति वैसे आज आपकी काफी मजबूत रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको स्वास्थ्य से संबंधित कोई छोटी मोटी समस्याएं परेशान कर सकती है, तो आज स्वास्थ्य के प्रति आप सतर्क रहेंगे, नियमित दिनचर्या का पालन करेंगे तो आपका स्वास्थ्य उत्तम ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी महाराज के मंदिर में अथवा अपने घर के पूजा स्थल पर शुद्ध घी का दीपक जला करके यथाशक्ति हनुमान जी महाराज की पूजन कर लेवें। हनुमान जी की पूजन करने के पश्चात लाल पुष्प की माला बना करके अर्पण करें और ऋतु फल का भोग लगा करके यथाशक्ति हनुमान चालीसा का बैठ करके पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि बाहर की यात्रा करना आपके लिए सफलतादायक रहेगी। किसी काम से संबंधित बाहर की यात्रा करने से अच्छा लाभ मिलने के योग हैं। धन, अचल संपत्ति का योग आपके लिए बेहतर है, इसलिए उम्मीद यह रहेगी कि आप आपके लिए काफी अच्छा कार्य आज संपन्न कर पाएंगे। आप अपने काम को आज एकाग्रता पूर्वक करते हैं तो उसमें अच्छी सफलता हासिल कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज भाग्य का साथ आपको मिल पाएगा, परंतु भागदौड़ तथा तनावपूर्ण स्थिति भी उत्पन्न होगी। कामकाज से संबंधित कैरियर को लेकर उतार चढ़ाव की स्थितियों का सामना आपको करना पड़ेगा, परंतु प्रयास करना आज आपके लिए काफी सफलतादायक ही रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी से बेहतर संबंध बनाए रखने के लिए आपके लिए आवश्यक रहेगा। जीवन साथी को कोई उपहार देवें तो इससे लाइफ आपकी बेहतर रहेगी और जीवन साथी का भरपूर समर्थन व सहयोग आपको कार्य क्षेत्र में देखने को मिलेगा, जिससे आपको अच्छी उन्नति प्राप्त हो सकेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें, किसी तरह की बाधाओं से मुक्ति आज आपको मिल सकती है कार्य क्षेत्र में। इस समय में कुछ बिगड़े हुए कार्य बनने की संभावना या रुके हुए कार्य संपन्न होने की संभावना अधिक रहेगी, इसलिए अपने कार्य को आप करते रहें, आपको अच्छी सफलता उसमें मिल जाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको पेट से संबंधित कोई समस्या हो सकती है, तो आज विशेष करके आप बाहर के खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें तो आपका स्वास्थ्य बेहतर ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी महाराज के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके यथाशक्ति हनुमान जी महाराज का पूजन करें और हनुमान जी के मंदिर में लाल ध्वजा और लाल वस्त्र अर्पण करें और ऋतु फल का भोग लगा करके यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी लंबित योजनाएं पूरी होने की दिशा में आगे बढ़ पाएंगी। सामाजिक और आर्थिक समारोह के लिए आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति हो सकेगी। आज मनोरंजन में बाहर की गतिविधियों और खेलकूद में शामिल होना आज आपका दिन अच्छा कर सकेगा। आज का दिन जो है आपके लिए बेहतर साबित होने वाला है, क्योंकि घर, परिवार और मित्रों सभी का सहयोग आज आपको मिलने वाला है।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कई तरह के प्रयास तथा भाग दौड़ करने के बावजूद भी समस्याएं आपको हो सकती है। आर्थिक स्थितियों से जूझना भी पड़ सकता है। आर्थिक लाभ के लिए किया गया प्रयास विफल होने की संभावना भी आज हो सकती है। इसलिए धैर्यपूर्वक अपने विवेक से काम को करते रहें तो आपको अपने कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी के द्वारा आपको नीचा दिखाया जा सकता है, इसलिए अपने विवेक से आज आपको व्यवहार करना चाहिए। घर परिवार में सभी से अच्छा बर्ताव करने की आपको आवश्यकता रहेगी। आपकी वाणी से किसी को ठेस आज नहीं पहुंचे, इसका ध्यान आपको अवश्य ही रखना चाहिए, तो इससे घर परिवार का माहौल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज पैसों के लेन देन में आपको सावधानी रखना अति आवश्यक है। आर्थिक लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से किसी तरह के कार्य योजनाओं को विस्तार करना या नए कार्य का शुभारंभ करना आज आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। आज किसी भी नए व शुभ कार्य की शुरुआत आपको नहीं करना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो शारीरिक रूप से अस्वस्थता आपको हो सकती है। विशेष करके मौसम संबंधी कोई परेशानी छोटी मोटी आपको परेशान कर सकती है। तो आज विशेष करके नियमित दिनचर्या का आप पालन करेंगे तो आपका स्वास्थ्य पहले से काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके यथाशक्ति हनुमान जी का पूजन कर लेवें और भगवान हनुमान जी को मिठाई और ऋतु फल का भोग अर्पण करके यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का बैठ करके उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप व्यापार व्यवसाय करते हैं तो आपको समय के अनुसार अच्छी सफलता मिलने के योग हैं और यदि आप विद्यार्थी हैं तो पढ़ाई लिखाई की दृष्टि से उन्नतिदायक समय आपके लिए रहेगा। आज की गई तैयारी आपको अच्छा लाभ प्राप्त करवा सकेगी। यदि आप किसी अच्छी नौकरी प्राप्ति के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वह सफल होने की संभावना आपके लिए बेहतर रहेगी। आज का दिन आपके लिए विशेष सफलतादायक हो सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। माता पिता के सहयोग से किसी कार्य को सफल बना सकेंगे, परंतु अन्य सदस्यों के साथ विवाद होने की संभावना भी हो सकेगी। यदि समय रहते आपने कोई प्रयास नहीं किया तो एक दूसरे को जोड़ने का प्रयास न किया तो समस्याएं आपको ज़्यादा हो सकती है। इसलिए घर में सबके साथ आपसी सामंजस्य बना रहे, मधुर संबंध बना रहे, इसका आपको विशेष ख्याल रखना होगा। इसी से आपको लाभ प्राप्त हो सकेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी से मधुर संबंध बनाए आप रखेंगे तो इसका काफ़ी अच्छा सकारात्मक परिणाम आपको अपने कार्य क्षेत्र में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि जीवन साथी से अच्छा संबंध बनाए रखने से आपके मन को शक्ति मिलेगी और कार्य क्षेत्र में आपका मन लगा रहेगा। कार्य क्षेत्र में आप अच्छा विकास कर पाएंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज सोची समझी रणनीति के तहत प्रयास करने से, यानी प्लानिंग बना करके कोई कार्य करने से अच्छा लाभ आप प्राप्त कर सकेंगे, जिससे धन धान्य में वृद्धि की संभावना अधिक रहेगी। किसी तरह का अचल संपत्ति प्राप्ति का योग भी आपके लिए आज बेहतर रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो मौसम संबंधी बीमारियों से बचने के लिए स्वच्छता पर ध्यान देना अति आवश्यक रहेगा। आज शुद्ध पानी और स्वच्छता से आपकी आरोग्य की शक्ति काफी बेहतर होगी। तो आज स्वस्थता, स्वच्छता पर विशेष आप ध्यान रखें तो आपका स्वास्थ्य पहले से काफी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान हनुमान जी को मिठाई व ऋतु फल का भोग लगावें। भगवान हनुमान जी के मंदिर में अनाज अर्पण करें और यथाशक्ति बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आपका कोई विवाद चल रहा हो तो वकील आदि के पास जाकर के कानूनी सलाह लेने के लिए आज का दिन बेहतर है। आज आपको सफलता मिल पाएगी। आज का दिन जो है ऐसी चीजों को खरीदने के लिए उत्तम है जिसकी कीमत आगे चल कर के बढ़ सकती है, यानी कहीं निवेश आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आज का समय आपके लिए उत्तम है। आज मित्रों के साथ अच्छा समय आपका व्यतीत होगा। मित्रों के लिए कोई खर्च करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए उत्तम रहेगा, क्योंकि मित्रों से भी आपको काफी अच्छा सहयोग कार्य क्षेत्र में मिल पाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अपने वरिष्ठों को नजरअंदाज आज बिल्कुल नहीं करें। आपको ऐसी जगहों से महत्वपूर्ण बुलावा आ सकता है जहां से इसकी कभी कल्पना आपने नहीं की होगी, यानी कोई आज नया अवसर भी आपको मिल सकता है। किसी भी अवसर को अपने आप से, अपने हाथ से आप जाने नहीं दे तो आपके लिए उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जो है जीवन साथी का भरपूर समर्थन व सहयोग आपको कार्य क्षेत्र में मिलेगा, जिससे कार्य क्षेत्र में आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो यदि आपके घर परिवार रिश्तेदारों से कोई प्रॉपर्टी प्राप्त होने का प्रयास है तो वह सफलतादायक रहेगा। अपना प्रयास आप जारी रखें और आर्थिक लाभ के लिए किया गया प्रयास उसमें आपको समस्याएं उत्पन्न हो सकती है, तो आज धैर्यपूर्वक अपने कार्य को आप काम करते रहें तो आपको सफलता मिलेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अनावश्यक बीमारियां आपको उत्पन्न हो सकती है, तो ऐसे में आज आपको स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहना चाहिए। विशेष करके नियमित दिनचर्या का आप पालन करें तो आपका स्वास्थ्य पहले से काफी उत्तम रहेगा।
तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके यथाशक्ति हनुमान जी का पूजन कर लेवे और वहां बैठ करके यथाशक्ति हनुमान जी महाराज के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। तो मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपका जो दानशीलता का स्वभाव है आपके छिपे हुए आशीर्वाद की तरह सिद्ध होगा, क्योंकि यह आपको शक, अनास्था, लालच, आसक्ति जैसी खराबियों से बचा सकेगा। आज का दिन आध्यात्म से जुड़ने के लिए आपके लिए उत्तम रहेगा। आध्यात्म क्षेत्र में आप जितना मन लगाए रखेंगे उतना ही दिन आपके लिए काफी अनुकूल रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप यात्रा पर जाने का विचार कर रहे हैं तो सभी सभी जरूरी दस्तावेज अपने साथ रखना आप नहीं भूलें। आज कार्य को मनोरंजन के साथ नहीं मिलाएं। अगर आज आप यात्रा कर रहे हैं तो आपको अपने सामान की अतिरिक्त सुरक्षा करने की आवश्यकता रहेगी। आज सामान खोने की संभावना आपके लिए अधिक रहेगी, इसलिए आज आपको सतर्क रहना भी आवश्यक है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके आकर्षण और व्यक्तित्व के जरिए से लोग आपके मित्र बन पाएंगे। आज घर परिवार में भी आपके लिए माहौल काफी अनुकूल रहेगा। जीवन साथी का भी भरपूर समर्थन व सहयोग आपको मिलता रहेगा, जिससे कार्य क्षेत्र में आपका मन लगा रहेगा और आपको अच्छी सफलता उसमें मिल पाएगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यवसाय में अच्छा लाभ प्राप्त होने के योग हैं। व्यापार व्यवसाय को बढ़ाने के लिए नई योजना आप बना सकते हैं। आज सवारी या वाहन आदि का क्रय विक्रय आप कर सकते हैं, उसमें भी आज आपको लाभ हो सकता है और अन्यत्र अन्यत्र आर्थिक निवेश नुकसान आपको पहुंचा सकता है। आज बिना सोचे समझे कहीं निवेश आप नहीं करें तो उत्तम रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज किसी भी प्रकार की शारीरिक पीड़ा यदि आपको हो तो उसे नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं करें। आज शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति आप जितना अधिक सतर्क रहेंगे आपका स्वास्थ्य उतना ही बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका सुनहरा रंग है। सुनहरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान हनुमान जी को चमेली के तेल में सिंदूर मिला करके चोला अर्पण करें।
लाल वस्त्र चढ़ावें और ध्वजा अर्पण करें, लाल पुष्प की माला चढ़ावें और वहां बैठ करके सुंदर कांड का पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज मान प्रतिष्ठा के साथ साथ धन वृद्धि के योग आपके लिए बेहतर हैं। किसी क्लिष्ट समस्या प्रियजन के सहयोग से समाधान होने के योग बनेंगे। आत्मविश्वास के साथ किए गए कार्यों से अच्छी सफलता प्राप्त हो सकेगी। मान सम्मान सुख सुविधाओं में आज आपके वृद्धि हो सकेगी। आज के आज का दिन जो है आपके लिए सफलतादायक सिद्ध होगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। मानसिक अशांति तथा घबराहट एवं आत्मविश्वास में कमी इत्यादि आपको देखने को मिल सकती है। किसी तरह की समस्याओं में उलझने का प्रयास आप नहीं करें। किसी से कोई कोई लड़ाई झगड़ा या तनावपूर्ण स्थिति उत्पन्न न हो, इसका ध्यान आज आपको अवश्य ही रखना चाहिए। सामान्य रूप से कार्य करने की कोशिश करें तो अच्छा रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज घर परिवार में सभी को आप महत्व दें। लापरवाह और अनिश्चित बर्ताव की वजह से घर परिवार का माहौल आपके लिए प्रतिकूल हो सकता है। तो आज विशेष करके अच्छा व्यवहार घर परिवार में आप बनाए रखेंगे तो सभी का समर्थन व सहयोग आपको मिल पाएगा, जिससे कार्य क्षेत्र में आप अच्छी उन्नति प्राप्त कर सकेंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कोशिश करने से आपको अच्छी कामयाबी मिलने की संभावना रहेगी। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो नौकरी में तरक्की की संभावना भी अधिक रहेगी। और आज किसी भी प्रकार की प्राप्ति की दृष्टि से आज का दिन उन्नतिदायक आपके लिए रहने वाला है। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपको त्वचा से संबंधित कोई समस्या खड़ी हो सकती है, तो शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष आप ध्यान रखेंगे तो आपका स्वास्थ्य काफी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान हनुमान जी को सिंदूर का चोला अर्पण करें और मिठाई व पंचमेवा का भोग लगा करके बैठ करके हनुमान चालीसा का श्रद्धा पूर्वक पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। गाड़ी, वाहन या मकान आदि लेने की योजनाएं सफलतादायक हो सकेगी। उस ओर आपका किया किया गया प्रयास सफलतादायक रहेगा। यदि आप राजनीतिक क्षेत्र में हैं तो राजनीतिक लाभ प्राप्त होने के अवसर भी आपको मिल पाएंगे। आप अपनी स्थिति और परिस्थिति के अनुसार काम करने वाले रहेंगे तभी आपको लाभ मिलेगा। किसी भी कार्य को सोच समझ करके करेंगे तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकेगी।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पारिवारिक समस्याएं देखने को आपको मिल सकती है। घर परिवार में सबके साथ आपसी सामंजस्य का अभाव होने के कारण घर का संतुलन बिगड़ने की संभावना अधिक रहेगी। बने बनाए कार्य आपके बिगड़ सकते हैं। घर परिवार में सबके साथ तालमेल बनाए रखना आज आपके लिए अच्छा साबित होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपका शादीशुदा जीवन काफी अच्छा रहेगा। आज के दिन जीवन साथी को कोई उपहार आप देंगे तो वह आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इससे जीवन साथी का भरपूर कार्य क्षेत्र में आपको सहयोग मिलेगा और आप मन लगा करके कार्य करेंगे और आपको अच्छी उन्नति देखने को मिलेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो समय के अनुसार अच्छी सफलता प्राप्त होने के योग हैं। आर्थिक स्थिति को लेकर परेशानियों का सामना थोड़ा आपको करना पड़ेगा, इसलिए धैर्यपूर्वक अपने काम को करते रहें। अतः किसी तरह का निवेश भी आज आपको नहीं करना चाहिए। कोई नई जगह निवेश करने का विचार है तो आप निवेश आप बिल्कुल नहीं करें। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपका आरोग्य बेहतर होगा। जो प्रवर्तमान शारीरिक समस्या है उसमें राहत आपको मिल पाएगी। आज छोटी मोटी मौसम संबंधी कोई समस्या आपको परेशान कर सकती है, तो आज शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति थोड़े से आप सतर्क रहेंगे तो आपका स्वास्थ्य उत्तम ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में आटे का शुद्ध घी का दीपक जलावें और हनुमान जी महाराज को चमेली के तेल में सिंदूर लेकर के अर्पण करें। लाल वस्त्र अर्पण करें, लाल ध्वजा चढ़ावें और हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का बैठ करके पाठ करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।